One subject is equal to selection for BS nursing paramedical technology courses कैसे, वो मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। Welcome dear students, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सबके लिए। यहाँ पर अगर आप BSc nursing paramedical technology courses entrance के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हो, आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में आपको सम इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, किस हिसाब से आपको प्रिपरेशन करनी है आपके एंट्रेंस के लिए, कौन-कौन से वो पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। साथ-साथ में आपको मैं स्क्रीन पर दिखाता रहूँगा, आपको जो मैं समझाऊंगा वो मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखाता रहूँगा कि आपको क्या करना है। Instagram पर फॉलो कर लेना, voice of Umar official user name, वहाँ पर आपको अपडेट मिलते रहते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। telegram भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर भी अपडेट मिलते रहते हैं। One subject is equal to selection for BS nursing paramedical technology courses कैसे, वो मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। अगर आप फिजिक्स यहाँ पर उसके 60 पॉइंट्स होते हैं, केमिस्ट्री के 60 पॉइंट्स, और यहाँ पर जो है बायोलॉजी जिसमें बॉटनी जूलॉजी दोनों आते हैं उसके भी 60 पॉइंट्स होते हैं। तो आपको one subject is equal to selection process कैसे आपको मैं समझाऊंगा, पूरा डाटा आपके साथ शेयर करूंगा। आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप BS nursing paramedical technology course के एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो वीडियो को पूरा देखना। यहाँ पर 60 60 60 मार्क्स के तीन पोर्शन होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। अगर आपका कोई सब्जेक्ट इन तीन सब्जेक्ट में से स्ट्रॉन्ग है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, तो आप अगर फॉर एग्जांपल 60 में से 50 नंबर लाओगे तो फिर आपको जो है कंपटीशन आपको जो है मतलब अच्छा रहेगा। फिर आप अगर बायोलॉजी और मतलब केमिस्ट्री को बायोलॉजी में रखिए मिनिमम 15 और केमिस्ट्री में 10 मार्क्स हो गए 25, 50 प्लस यहाँ पर 25 वो आता है 75। मान के चलिए 70 प्लस आप स्कोर कर सकते हो अगर आपका एक ही सब्जेक्ट स्ट्रांग है। ज़रूरी नहीं है कि आप तीनों सब्जेक्ट आपके अच्छे हैं तभी आप क्वालिफाई कर सकते हो BS nursing paramedical technology courses. अगर किसी का बायोलॉजी काफ़ी अच्छा है, जैसा जैसे कि होता भी है किसी स्टूडेंट का बायोलॉजी पोर्शन काफ़ी अच्छा होता है, वो बायोलॉजी में हो सकता है 60 में से 50 लाए, 55 लाए तो काफ़ी अच्छा होता है। वो उनके लिए काफ़ी अच्छा चांस होता है जिसका एक सब्जेक्ट काफ़ी अच्छा होता है। अगर वो बाकी सब्जेक्ट्स में 10-10 नंबर भी लाए आउट ऑफ 60 और एक सब्जेक्ट में 50 लाए तो वो क्वालिफिकेशन तक पहुंच सकता है। 70 नंबर जो है काफ़ी अच्छी रैंक उसको मिलती है। अब ऐसा नहीं कि आप 70 ही लाओ, इससे ज़्यादा लाने की कोशिश करना आप। मैं बोल रहा हूँ कि एक सब्जेक्ट से भी आप क्वालिफिकेशन रेस में आ सकते हो। तो आपको क्या करना है, अगर आपका कोई फॉर एग्जांपल आपका फिजिक्स, फिजिक्स तो ऐसे आप देखते हैं, कमेंट कर लेना आपका कौन सा सब्जेक्ट अच्छा है। अब मैं पहले बायोलॉजी की एग्जांपल लूँगा क्योंकि बायोलॉजी हो सकता है आप सबका अच्छा सब्जेक्ट हो बाकी दो से। तो अगर आपका बायोलॉजी अच्छा है और बायोलॉजी में आपको लगता है कि मैं 60 में से 50 ला सकता हूँ अगर आप प्रिपरेशन अच्छे से करो, तो आप बायोलॉजी को अच्छे से पढ़ो और उसके बाद अगर आप थोड़ा-थोड़ा भी कर लोगे फिजिक्स केमिस्ट्री में 10-10 20-20 नंबर, तो आप क्वालिफिकेशन रेस में आ सकते हो। क्योंकि 2020, 2021, 2022, 2023।
चार साल हो गए हैं यहाँ पर बीएस नर्सिंग का जो पेपर हो रहा है, इसी हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। पिछले साल जो काउंसलिंग कट ऑफ रहा था, फर्स्ट राउंड में थर्टी पॉइंट्स तक बुलाया गया था जिन्होंने काउंसलिंग की, उसके बाद फिर सेकंड राउंड में ट्वेंटी पॉइंट्स तक कट ऑफ गया। तो इसी हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं कि एक subject is equal to selection का मतलब यही है कि जितना आपको आता है, ऐसा नहीं अब आपको पहले तो एक पोर्शन अच्छे से करना पड़ेगा जो आपने अच्छे से पढ़ा है, उसके बाद जो उसमें physics chemistry for example biology आपका अच्छा है, फिजिक्स केमिस्ट्री में जो आपको आते हैं वो क्वेश्चन आप करिए, क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो पेपर होता है बीएस नर्सिंग का, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, यानी चार क्वेश्चन अगर आपने गलत किए तो एक नंबर उसका कट हो जाएगा। तो ये यहाँ पर याद रखना कि नेगेटिव मार्किंग भी इसमें होती है, तो अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है आप उसको छोड़ भी सकते हो अगर आपने अच्छे से एक पोर्शन किया है। बाकी सिलेबस जो न्यू सिलेबस है एनसीईआरटी का जो न्यू सिलेबस आया है वो आप प्रिपेयर करिए ताकि आपको प्रिपरेशन अच्छे से हो जाए। बाकी यहाँ पर telegram Instagram पर फॉलो कर लेना, telegram ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहते हैं इन फॉर्म्स के रिलेटेड। तो यही मतलब था एक subject is equal to selection.